Hello friends, Saini terrace में आप लोगों का स्वागत है। मैं हूं amarjeet और आप देख रहे हो Saini terrace kitchen garden. सुबह के साढ़े पाँच बजे हैं और मैं आई हूं छत पे। सूर्योदय आप देख रहे हो होने लग रहा है और अभी बादल में से निकल रहा है सूरज। तो देखिए सुबह सुबह क्या होता है, गर्मी थोड़ी कम लगती है, हवाएं थोड़ी सी ठंडी लगती हैं, लेकिन सूर्य बाहर आता है जब तो तभी से गर्मी इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है तो छत पे खड़ा ही नहीं हुआ जाता। तो मैं पहले हार्वेस्टिंग करूँगी, हार्वेस्टिंग के लिए आई हूँ और फिर पानी दे दूँगी पौधों को। तो फिर धूप में तो पानी भी नहीं दिया जाता है। तो ये थोड़ी सी सब्जियाँ आज हार्वेस्टिंग के लिए रेडी हैं और इनको मैं निकालूंगी। तो आपके साथ शेयर करनी थी वीडियो, एक दो सवाल का भी आंसर करना था मुझे आज की इस वीडियो में। तो देखिए ये शिमला मिर्च मेरी कई दिन से रेडी है और कुछ मंकी भी एक दो खा गए थे, इस पौधे पर कई मिर्चें लगी हुई थी, तो मैं इनको निकाल रही हूँ, ब्रेकफास्ट में बनाऊँगी। और कुछ ही लाल मिर्चें दूसरी देखिए पतले वाली, ये भी हो रही हैं हार्वेस्टिंग के लिए, रेड जो हो रही हैं वो मैं निकाल लूँगी। और आगे ही मिर्च के ऊपर फूल आ रहे हैं, तो फिर और भी तभी बनती हैं मिर्चें जब पुरानी मिर्चियाँ उतार लें हम। तो और भी इनके ऊपर देखिए काफ़ी सारा फल फूल आ रहा है और छोटी-छोटी मिर्चियाँ भी बन रही हैं। तो मैं ये रेड वाली सारी निकाल लूँगी मिर्चियाँ इनमें से। तो मुझे एक सवाल आया था कि आ, सवाल तो मेरे दो तीन आ गए हैं मिर्च के ऊपर, क्योंकि लोगों का क्या है कि मिर्च लग नहीं रही है, फल नहीं आ रहा है। कई सवाल ऐसे आते हैं कि आप क्या करते हो, कैसे खाद डालते हो इनके अंदर, कैसे आपने पौधे लगाए हैं। देखिए मैंने सिंपल ये खाद वाली और कूड़ा कचरा नीचे डाल के आपके साथ शेयर करती हूँ, वो ही डाला हुआ है उसी में ही। बस अब गर्मी है, लिक्विड खाद देना होता है हमें, मिर्च में थोड़ा देखकर पानी देना होता है, ज़्यादा पानी नहीं देना होता है। और मिर्च पर आप देख लीजिए कि जब मॉइस्ट है मिट्टी तो पानी ना दीजिए, अगर मॉइस्ट नहीं है, सूखी है हल्की, तो पानी दीजिए उसमें। और आप ये देख लें कि फूल आने लग रहा है मिर्च के ऊपर तो उसमें थोड़ा पानी कम कर दें। अगर दो टाइम पानी डाल रहे हैं तो एक टाइम पानी डाल दें, तो मिर्च के ऊपर अच्छे से फल भी, फूल भी आएंगे, खिलेंगे और फल भी आएंगे। और खट्टी छाछ का आप इसमें प्रयोग कर सकते हो। और, और लिक्विड सरसों की खली का लिक्विड अगर डालना है तो गोबर खाद में मिक्स करके थोड़ा सा बहुत पतला करके आपको देना है और मॉइस्ट मिट्टी में देना है और शाम को देना है, सुबह में नहीं देना है, दोपहर में नहीं देना है। सुबह में देंगे तब भी धूप सुबह सुबह ही चढ़ जाती है तो उसको फिर पौधा मरने का डर रहता है, तो शाम को दीजिए। आजकल का जो मौसम है इस मौसम में सिर्फ आप शाम को दीजिए। वैसे आप सुबह में दे सकते हो जल्दी में, लेकिन आजकल जो मौसम बना हुआ है इस मौसम में ना दीजिए, सुबह भी शाम को ही दीजिए। तो शाम को देने के बाद रात भर उसे मिली मिलेगा सेट होने के लिए और पौधे को न्यूट्रिशन देने के लिए तो ठंडक बनी रहेगी। तो इस तरह आप दे सकते हैं इस खाद को लिक्विड बनाकर भी। तो इस तरह से और बैंगन के भी आए हैं कई क्वेश्चन की बैंगन पर फल नहीं लग रहे हैं, फूल आते हैं या झड़ जाते हैं। तो बैंगन में भी देखिए ये सबसे आसान सब्जी होती है जो गार्डनिंग शुरू कर रहे हैं। शुरू में सभी यही बोलते हैं कि ये सबसे आसान है, बैंगन और मिर्च तो सबसे आसान होते हैं और ये सब आसानी से लग जाते हैं। देखिए टमाटर नहीं हो रहा है इतनी गर्मी में क्योंकि वो आसान नहीं है। बोलते हैं कि टमाटर भी लग जाता है आसानी से, लेकिन वो अभी उसका मौसम नहीं है। इस मौसम में टमाटर होता नहीं है गर्मी में, गर्मी में जल जाता है टमाटर बहुत जल्दी ही। तो बैंगन और मिर्च पर काफ़ी अच्छा फल आता है। मैं जैसे आप देख सकते हो मेरे गार्डन में आए हुए हैं फल काफ़ी, और टमा ये बैंगन के तो काफ़ी सारे फल हैं। मुझे कल कमेंट आया था एक कि आप इनको तोड़ते क्यों नहीं हो और इतने बड़े बड़े हो गए हैं बैंगन और इनको बंदर खा तो फिर तभी तो बंदर खा जाते हैं। तो मैं इनको तोड़ती हूँ बीच बीच में, कई बार तो मैं बताती नहीं, सॉरी दिखाती नहीं हूँ, वीडियो शूट नहीं कर पाती हूँ, तो ऐसे ही तोड़ के ले जाती हूँ जब मुझे दो एक दो की ज़रूरत होती है तो। तो इस तरह और जब ज़्यादा मैं कई हाँ, सब्जियाँ तोड़ रही हूँ तब दिखा देती हूँ हार्वेस्टिंग। तो इस तरह निकलते रहते हैं और भी बनते रहते हैं इनके ऊपर। तो मोटे-मोटे आज भी मैंने निकाल लिए हैं और छोटे-छोटे रह गए हैं। तो बंदरों को तो देखिए खाना ही है, जब उनका चक्कर सुबह सुबह लगता है तो वो जो उनके सामने आता है। अभी मेरे शूट कर, कर रही थी मैं वीडियो तो मैंने देखा नहीं, नहीं पीछे से आया और उसने ककड़ी तोड़ी और खा गया। और देखिए इधर ये मैंने पकने के लिए तोरी छोड़ी थी, बड़ी तोरी थी, और इसको उसने खींचा, ऊपर से भी तोड़ दिया और नीचे से भी तोड़ दिया इसको, और बेल भी सूख गई है ऊपर से उसने खींचा जब। तो इस तरह से वो करते हैं। और तो आपको समझ आ गया होगा कि मिर्च और बैंगन तो देखिए आसान सब्जी है, आसानी से लग जाती है और गर्मी में भी लग जाती है। तो बस थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है, उनकी जो न्यूट्रिशन वाली मिट्टी बनानी है, बड़े से कंटेनर में लगा देंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि बड़े कंटेनर में जो उन्हें नमी भी मिलती है और जो मिट्टी है उससे न्यूट्रिशन भी ज़्यादा मिलते हैं और पौधा अच्छा चलता है, ज़्यादा टाइम चलता है मिर्च और बैंगन का पौधा। तो एक क्वेश्चन मुझे आया है कि प्लास्टिक के पोट कंटे क्रेट में कैसे सब्जियां लगाएं, तो पौधे कैसे लगाएं। देखिए मेरे गार्डन में आप देख रहे हो सबसे ज़्यादा प्लास्टिक के क्रेट जो पोट आपको देख रहे हैं।
प्लास्टिक के ही हैं, कुछ ग्रो बैग हैं जो ये कट्टे वट्टे से पड़े हैं, इन्हीं के बनाए हुए हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा मैंने प्लास्टिक के बनाए हुए हैं और सभी में मैंने इसी तरह से होल करके नीचे ठिकरी रख के ऊपर मैंने कूड़ा कचरा डाल के लेयर बाय लेयर मिट्टी के साथ मिक्स करके खाद भी बन रहा है, ऊपर पौधे भी चल रहे हैं। तो मैंने इस तरह से लगाए हुए हैं और बहुत सारी वीडियो इस तरह की मैंने अपने चैनल पर डाली हुई हैं, आप देख सकते हैं। तो आशा करती हूँ आपको अपने क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। तो इस तरह आप देख सकते हैं कैसे लगाती हूँ मैं और कैसे इनसे फल पाती हूँ। तो इस तरह ये देखिए कैसे मेरे इस टोकरी में गिरे जा रहे हैं, मैं कट कर रही हूँ नीचे रखे क्योंकि एक हाथ से पॉसिबल नहीं होता है। तो देखिए ये पतली सी बैंगनी है और ये बीज बनने के लिए रेडी हो जाएगा। आ, ये येलो हो रही है, ये ग्रीन है और ये देखिए पीली पीली आपको नज़र आ रही है। तो उस दूसरी साइड भी बैंगन इसी तरह पीले हुए हैं, वो भी मैंने छोड़ दिए थे तो पक गए हैं। मैंने आपको वीडियो में शेयर भी किया है और उनको भी मैं तोड़ के रख लूँगी। पक जाएंगे फिर बीज तैयार हो जाएंगे, फिर मैं उनको आसानी से बो सकती हूँ अपने टेरेस में, तो किसी भी कंटेनर में, क्यारी में। तो इस तरह ये मेरी हार्वेस्टिंग है आज की। कैसी लगी आपको? अगर अच्छी लगी हो तो please like कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो ये मेरी छोटी सी हार्वेस्टिंग है आज की। तो आप भी इस तरह से अपने टैरिस गार्डन में सब्जियां उगाइए और इस तरह से हार्वेस्ट कीजिए। तो अभी बरसात वाली सब्जियों की तैयारियां चल रही हैं टेरिस पर और बीच बीच में देखिए इतनी सब्ज़ी मुझे मिल जाती है, इतनी सब्ज़ी मेरे टेरिस से मंकी खा जाते हैं और जो उनको खाना होता है वो खा के अच्छी अच्छी चले जाते हैं और फिर जो बचती है मुझे मिल जाती हैं। तो इस तरीके से और गिलहरी वगैरह भी खा जाती हैं तो उनको मैं छोड़ देती हूँ, फिर वो खा ही जाती हैं उनको। तो जो ककड़ी वगैरह खाती हैं वो ज़्यादातर, तो उनको मैं अभी हार्वेस्ट नहीं कर रही हूँ, उनके लिए ही छोड़ रही हूँ क्योंकि पंछियों को भी खाना चाहिए और हमें उनके लिए दाना पानी रखना चाहिए अपने टेरिस पर। आजकल गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो ये मेरी हार्वेस्टिंग कैसी लगी आपको? अगर अच्छी लगी हो तो please like they देना। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।